नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की INSIDE STORY के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। rajasthan में बीजेपी और कांग्रेस दोनों पार्टियों के भीतर जो खींचतान चुनावों से पहले चल रही है, उसको देखकर समझकर एक लाइन याद आती है, हम ही हम हैं तो क्या हम हैं और तुम ही तुम हो तो क्या तुम हो। इस लाइन को सुनकर आपको भी लगता होगा कि दोनों पार्टियां एक दूसरे से मानो यही कहना चाहती हैं, गुटबाजी और खेमेबाजी और खींचतान को लेकर कि देखिए आपके यहां क्या ऐसी खींचतान होगी जो हमारे यहां है। एक एक करके बात करेंगे। आज पहले बात बीजेपी की। दोस्तों, कहते हैं कि सियासत जो है वो रेत पर लिखी, रेत पर खिंची लकीर नहीं होती जिसको कोई पानी का बहाव आए और बहा कर ले जाए, लेकिन पानी पर सियासत जरूर हो सकती है। कल बीते दिन जब केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत गंगापुर सिटी पहुंचे तो वहां के स्थानीय विधायक रामकेश मीणा ने उनका विरोध किया। ईआरसीपी परियोजना को लेकर विरोध करते सड़क पर उतरते उनके काफिले को रोकते नजर आए विधायक रामकेश मीणा। हालांकि ये एक स्वस्थ लोकतांत्रिक प्रक्रिया का हिस्सा नहीं लगता और इस तरह से ही अगर विरोध किए जाने लगे तो फिर लोकतांत्रिक व्यवस्था बचेगी कहां, ये एक सवाल उठता है। लेकिन पानी पर सियासत है, ईआरसीपी का मुद्दा कांग्रेस पार्टी ये जानती है, कांग्रेस के विधायक ये जानते हैं कि ईआरसीपी का, ईआरसीपी का मुद्दा आने वाले चुनावों के लिए काफी भावनात्मक मुद्दा रहने वाला है, काफी महत्वपूर्ण मुद्दा रहने वाला है। तो पानी पर सियासत उठी है तो हाल ही में परिवर्तन यात्राओं में ही तवज्जो पाने वाली Vasundhara राजे भी एक्टिव हो गई। बुधवार को तो उन्होंने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के विजन 2030 पर सवाल खड़े कर दिए। गुरुवार को, बीते दिन गुरुवार को उन्होंने ईआरसीपी के, जब ईआरसीपी पर कांग्रेस बात कर रही है तो Vasundhara राजे ने गंग नहर का मुद्दा उठा दिया और कह दिया कि देखिए 10 दिनों से गंग नहर में पानी नहीं है और इस वक्त किसानों को पानी की सबसे ज्यादा जरूरत है, किसान इंतजार कर रहे हैं, लेकिन गहलोत सरकार इस पर कोई ध्यान नहीं दे रही है। देखिए पानी को लेकर किस तरीके से दोनों तरफ से एक दूसरे पर अटैक हो रहे हैं। अब चूंकि पानी का मुद्दा कांग्रेस पार्टी ईआरसीपी का मुद्दा जरूर उठाएगी तो काउंटर किस तरह से करना है ये हर एक राजनेता जानता है, Vasundhara राजे जानती है। तो पानी पर सियासत जरूर हो सकती है और वो दिखाई भी दे रही है। और जैसे मैंने कहा पहले कि अब तक जब कमेटियों में जगह न मिलने पर Vasundhara राजे थोड़ा असहज महसूस कर रही थी। ऐसा लगा जिस तरीके से अब उन्हें परिवर्तन यात्राओं में तवज्जो दी गई तो लगा कि अब Vasundhara राजे थोड़ी सक्रिय हुई हैं, उनके समर्थकों में भी उत्साह का संचार होता दिख रहा है। उन्होंने भी कांग्रेस पार्टी के ऊपर अटैक, गहलोत सरकार के ऊपर राजनीतिक हमले शुरू कर दिए। जैसा मैंने पहले बताया कि पहले तो 2030 का विजन जिसकी बात मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कर रहे हैं, उस पर अटैक करते हुए Vasundhara राजे ने कहा कि देखिए, पहले तो आप जवाब दीजिए कि आपने किसान कर्ज माफी, बेरोजगारी भत्ता देने का जो वादा किया था उसका क्या हुआ। आपने इस प्रदेश को पेपर पेपर लीक युक्त बना दिया। तमाम ऐसे मुद्दे, महिला सुरक्षा का मुद्दा भी उठाया, तमाम मुद्दों पर जमकर बरसी Vasundhara राजे। साथ ही साथ गंग नहर में पानी ना होने का मसला भी उठाया। तो ऐसा लग रहा था कि देखिए अब पूरी तरह से एक्टिव होने की दिशा में Vasundhara जी आगे बढ़ रही है, लेकिन इसी बीच प्रदेश प्रभारी ने फिर से शायद Vasundhara जी को थोड़ा सा परेशान कर दिया होगा। बीजेपी के प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह ने कह दिया कि देखिए, तमाम नेताओं के, तमाम जो बड़े नेता हैं उनके कंधों पर परिवर्तन यात्रा की जिम्मेदारी दी गई है और सब सबको समान बताते हुए बोले समान तरीके से जिम्मेदारी दी गई है। और प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह ने जब बयान दिया, ये बात कही, तो जाहिर तौर पर एक बार फिर से तवज्जो न मिलने को लेकर Vasundhara जी थोड़ा सा असहज हो सकती हैं। टिकटों को लेकर भी खीस्तान की जब बात आती है, कांग्रेस पार्टी पहले से ही कह रही है कि टिकट सितंबर में फाइनल कर दिए जाएंगे। अब बात यह आ रही है बीजेपी में भी इससे पहले होड़ मची है टिकट देने की, नाम फाइनल करने की। अब ये होड़ किस वजह से है, क्यों है, ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन 27 अगस्त को पहली लिस्ट बीजेपी जारी कर सकती है। इस लिस्ट में 20 नाम बताए जा रहे हैं कि 20 नाम हैं जिन जो जहां पर कांग्रेस के मंत्री और कद्दावर नेता हैं, ऐसे बड़े-बड़े कांग्रेस के नेता विधायकों को टक्कर देने के लिए 20 सीटों पर पहले उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया जाएगा। अब इसके पीछे की वजह क्या है? दरअसल देखिए, टिकटों को पहले देने की जो होड़ है वो इसलिए भी है कि कांग्रेस या बीजेपी, हम अभी बीजेपी की बात कर रहे हैं, लेकिन दोनों ही पार्टियों में होड़ इसलिए भी मची है कि कांग्रेस के भीतर या बीजेपी के भीतर जो खींचतान है, पार्टियों के भीतर जो खींचतान है, उस खींचतान को समय रहते कंट्रोल भी करना है। पहले दिग्गजों के टिकट फाइनल कर देंगे और उस पर का गुटबाजी जो है, खेमेबाजी है, उस पर विराम लगेगा और एक संदेश जाएगा कि देखिए टिकट फाइनल होने शुरू हो गए हैं, इस तरह की कोई कश्मकश पार्टी के भीतर नहीं है। हालांकि अभी केवल 20 सीटों पर, हालांकि बीजेपी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के चुनावों के लिए अपनी पहली लिस्ट पहले ही जारी कर चुकी है, लेकिन अभी 20 नाम तय किए गए हैं। अब 27 अगस्त को हो सकता है ये नाम फाइनल करके इनका ऐलान भी कर दिया जाए। खैर, गुटबाजी, खेमेबाजी का असर और कितना सियासी घटना घटनाक्रमों के जरिए में दिखेगा वो हम आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन अब बात कांग्रेस की आते हैं। कांग्रेस की बात हमने कल भी की थी। कांग्रेस में गुटबाजी और खींचतान तेज हो गई है। ब्लॉक स्तर पर आवेदन जो मांगे गए थे दावेदारों से, 400 ब्लॉक्स में वो, वो, वो प्रक्रिया पूरी हो गई है। उसके बाद खींचतान हमने बताया था अजमेर में किस तरह से देखिए मारपीट तक बात पहुंच गई। झुंझुनू में भी इसी तरह की एक तस्वीर सामने आई जहां पर कोर कमेटी की बैठक कांग्रेस की चल रही थी और पर्यवेक्षकों के सामने ही जो कार्यकर्ता हैं वो भड़क गए एक दूसरे पर, मारपीट जो है मारपीट तक जो है नौबत आ गई। अब जब एक कार्यकर्ता को निकाला तब जाकर मामला थोड़ा सा शांत हुआ, लेकिन ऐसी नौबत बार बार आ रही है। हमने कई आपको एग्जाम्पल भी बताए थे। मारपीट हो रही है। अब अजमेर में हुई झुंझुनू के उदयपुर वाटिका जो मैंने अभी आपको बताया। इसके अलावा सवाई माधोपुर के खंडेर जो खंडार विधानसभा है वहां पर अशोक बैर, अशोक बैरवा जो विधायक हैं उनके पिता ही उनको टिकट देने से नाराज हैं और ये कह रहे हैं कि इनको टिकट ना दिया जाए, अगर देते हैं तो मैं मुखालफत करूंगा और चुनाव हरवाने का काम करूंगा। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी जो कह रही है कि आलाकमान सब कुछ तय करेगा, किनको टिकट दिए जाना है किनको टिकट नहीं दिया जाना है, आंतरिक सर्वे भी है और उसमें ये खबर सामने आई थी कि कई लोगों के टिकट कटने हैं, चार से पाँच, पाँच से छः मंत्री हैं, तीस से चार, पैंतीस से चालीस विधायक हैं जिनकी नेगेटिव रिपोर्ट है, उनके टिकट कट सकते हैं। हालांकि उनको अपनी छवि सुधारने के लिए निर्देशित भी किया गया था। लेकिन अब देखिए, एक मीडिया संस्थान ने जब ऐसे मंत्रियों से बात की जिनकी आंतरिक सर्वे में, कांग्रेस के आंतरिक सर्वे में नेगेटिव रिपोर्ट सामने आई, तो उनके जवाब क्या थे। अर्जुन सिंह बामनिया, ये मैं उस मीडिया रिपोर्ट के हवाले से बता रहा हूं जो बातचीत है। मंत्री अर्जुन सिंह बामनिया कह रहे हैं हर हाल में चुनाव में लड़ूंगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई इधर उधर की बात नहीं है, वो कह रहे हैं चुनाव लड़ूंगा। लालचंद कटारिया कह रहे हैं कि इस बारे में बात करना जल्दबाजी होगी। महेश जोशी साहब, काफी प्रचलित इनका नाम सियासत में रहता है rajasthan की, वो कह रहे हैं मैंने तो आवेदन भी दे दिया भाई, चुनाव लड़ने जा रहा हूं। साले मोहम्मद साहब वो कह रहे हैं विधानसभा का चुनाव लड़े लड़ूंगा और ऐसी स्थिति अगर पार्टी ऑफर करेगी विधानसभा चुनाव न लड़के सांसदी का चुनाव लड़े तो मैं ये ऑफर मना कर दूंगा। उन्होंने भी साफ कर दिया कि देखिए विधानसभा का चुनाव वो लड़ने जा रहे हैं। बृजेंद्र ओला साहब कह रहे हैं मीटिंग के बाद तय होगा, लेकिन कई ऐसे मंत्री भी हैं जो अड़े हुए हैं अभी तक। हालांकि पार्टी ये तर्क दे रही है कि जब नाम फाइनल हो जाएंगे उसके बाद सब एक नाम के नीचे, एक बैनर के नीचे, पंजे के निशान के नीचे एकजुट हो जाएंगे। लेकिन क्या इस तरह के घटनाक्रम को देखकर यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि क्या वाकई में जो एकजुटता की तस्वीर पेश की जा रही है या दिखाने की कोशिश की जा रही है वो एकजुटता है, और क्या ये खींचतान जो है, गुटबाजी जो है और मारपीट की तस्वीरें जो आ रही हैं वो आने वाले समय में टिकट वितरण तक और ज़्यादा बढ़ेंगी और टिकट वितरण के बाद ये स्थिति कांग्रेस के लिए कितनी प्रतिकूल होगी ये आने वाला वक्त बताएगा।
खैर, आज इस INSIDE STORY में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, जानकारी पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप भी इस पूरे मामले पर कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियों में चल रही खींचतान को लेकर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है। और rajasthan से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए TV9Rajasthan। नमस्कार।